आज की हमारी रेसिपी है सबका फेवरेट और फेमस ऐसे वेजी cheese sandwich. इसमें आपको पिज़्ज़ा, पास्ता और sandwich सबका मज़ा आने वाला है। A two three in one ऐसे ये sandwich है तो खाने में तो ज़बरदस्त लगेगा ही। मेरी रेसिपी से आप एक बार ज़रूर बना के देखिए, आप सबको बहुत पसंद आने वाला है और इतना आसान है बनाने के लिए और तवे पे बन के तैयार होने वाला ये sandwich पाँच मिनट में बन के तैयार होता है। तो इसके लिए हमें ब्रेड स्लाइसेस चाहिए। इस पे हमें ना ही तो चटनी लगानी है ना ही बटर, एकदम इंस्टेंट ऐसे ये sandwich बनते बनाएंगे। जैसे ये sandwich वाले बनाते हैं ना, वैसे ही sandwich बनाएंगे। तो इसके लिए हमें ज़रूरत है वेज मेयोनीज़ की। तो वेज मेयोनीज़ थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लगाएंगे, इससे ना हम एकदम चीज़ी है, इससे टेस्ट आने वाली है, बहुत ही टेस्टी लगने वाला है हमारे sandwich. तो दोनों स्लाइस पे हमें सैंड मायोनीज़ लगानी है और दो स्लाइस हमें ऐसे ही रखने हैं, उसका इस्तेमाल बाद में करेंगे। तो स्लाइस पे मायोनीज़ लगाने के बाद इसमें डालेंगे कुछ सब्जियां। तो यहाँ पे मैंने प्याज को ना थोड़े छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लिया है, उसे डालेंगे। अभी सब्जी आपको जो पसंद है वो आप डाल सकते हैं, लेकिन खाने में एकदम बेहतरीन लगने वाला एक sandwich एक बार ज़रूर बना के देखिए। तो दोनों ब्रेड स्लाइस पे मैंने प्याज लगा लिया है। देखिए थोड़ा थोड़ा लगाना है, ज़्यादा नहीं। अगर आपको ज़्यादा वेजेस पसंद है तो थोड़ा और मात्रा में लगा सकते हैं। तो प्याज लगाने के बाद इस पर जाएगा capsicum, सिमला मिर्ची। सिमला मिर्ची और कॉम्बिनेशन दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है, वाइट, उसके ऊपर ये ग्रीन कलर और एकदम टेस्टी हमारा ऐसे ये sandwich होने वाला। अगर आपके पास रेड येलो capsicum है तो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आज मैं आपको जो sandwich सेंटर पे जैसे sandwich सजा के बनाते हैं वैसे ही sandwich घर में कैसे बनाने हैं वो बताने वाली हूँ। तो एकदम सिंपल तरह sandwich है, तो ज़रूर बनाइए और रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। अभी यहाँ पे मैंने उबले हुए स्वीट कॉर्न लिए, अगर आपके पास फ्रोज़न स्वीट कॉर्न है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी उस पर से जाएगा पास्ता pizza sauce जो आता है रेडीमेड इंस्टेंट मिल जाता है कहीं भी किराना शॉप में, तो वो ले सकते हो। और उससे अच्छे से ऊपर से थोड़ा सा स्प्रेड करेंगे। तो ये पिज़्ज़ा pasta sauce मैंने लगा लिया। अभी यहाँ पे जाएगा pasta seasoning. अगर आपके पास पिज़्ज़ा सीजनिंग है तो उसका मैं इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा पास्ता का भी फ्लेवर ऐड कर रही हूँ, तो इसके लिए मैंने पिज़्ज़ा pasta seasoning लिया है। या आपके पास ओरेगानो है तो वो भी डाल सकते हैं। तो ऊपर से बस थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा डालना है। और अभी जाएगा chilli flakes. अगर आपके पास chilli flakes नहीं है तो कुट्टी लाल मिर्च, जो लाल मिर्च आती है मिर्ची पाउडर, वो भी थोड़ा सा हल्का सा डाल सकते हैं। तो मैं आपको सब तरीके बताते जा रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे chilli flakes डाल के हो गया है तो अभी ऊपर से जाएगा थोड़ा सा हल्का हल्का सा नमक। नमक सब्जियों को पहले से ही मत लग, लगा के रखिए, नहीं तो वो पानी छोड़ती है और sandwich का टेस्ट बिगड़ सकता है। अभी नमक डालने के बाद जो दूसरी ब्रेड स्लाइस हम लोगों ने रखी थी वो ऊपर से जाएगी। और थोड़ा सा ना हल्का सा बस प्रेस करना है, बस हल्का हल्का से इसे प्रेस करते जाइए ताकि थोड़ा सा ये चिपक जाए। अभी चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा रखा है, उस पर डालेंगे थोड़ा सा बटर। ज़्यादा बटर नहीं लगाएंगे, बस कम बटर में ये sandwich बन के तैयार होने वाला है। अगर आपके पास बटर नहीं है तो फिर आप यहाँ पे घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक एक ब्रेड sandwich को हमें रखते जाना है, बस एक ही साइड सेकना है हमें। तो एकदम लो फ्लेम पे देखिए ऐसे कलर आने तक थोड़ा सा हल्का सा सेक लिए। तो दोनों sandwich में सेक लेती हूँ, एक ही साइड से सेकना है। तो दोनों sandwich हमारे सेक के तैयार हैं। अभी क्या करना है, जो बिना सिकी हुई बाजू है उसे पलट के नीचे साइड करना है और सिकी हुई बाजू ऊपर के साइड, क्योंकि ये बाद में हमें सेकना है जो नहीं सेकी बाजू है। तो अभी जो सीख ली है बाजू उस पर डालेंगे, लगाएंगे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। तो थोड़ा सा हल्का हल्का इसे लेयर लगाएंगे, ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं तो sandwich तीखा हो जाएगा, फिर बच्चे खाएंगे नहीं। तो इसके लिए बस हल्का हल्का से इसके ऊपर लगाना है। अगर आपके पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस नहीं है तो आप केचप लगा सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है उससे आप ये sandwich बना सकते हैं। अभी यहाँ पे जाएगा चीज़, तो मोज़रेला चीज़ या प्रोसेस चीज़ या चीज़ स्लाइस जो भी आपके पास है उससे ये sandwich बना सकते हैं। अगर चीज़ स्लाइस है तो उसके ये ब्रेड के ऊपर चीज़ स्लाइस रख दीजिए, तो वो भी है आपका sandwich तैयार होने वाला एकदम चीज़ी। तो देखिए थोड़ा सा चीज़ ज़्यादा मात्रा में, क्योंकि बच्चों को चीज़ थोड़ा बहुत पसंद आता है, तो इसके लिए मैंने चीज़ थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लगाया। और वापस से जाएगी इसके ऊपर थोड़ी सी वेजेस। तो यहाँ पे थोड़ा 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 ज़्यादा नहीं लगाना है क्योंकि अंदर भी हम लोगों ने लगाई है, तो थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा इस पर वेजिटेबल्स लगाएंगे। तो प्याज लगा लिया है। अगर आपको इससे और ज़्यादा बारीक प्याज काटनी है तो भी आप काट सकते हैं, आपके मर्ज़ी से आपको जैसे सजाना है। यहाँ पे आप रेड या ग्रीन येलो capsicum जो भी आपके पास है वो लगा सकते हैं। और देखिए कॉम्बिनेशन कितना अच्छा लग रहा है, green yellow green white yellow, बहुत ही अच्छा लग रहा है। थोड़े से स्वीट कॉर्न तो दिखने में बहुत अच्छा, एकदम जैसे sandwich सेंटर में सजाते हैं वैसे ही sandwich हम लोगों ने एकदम घर में कितनी आसानी से तैयार किया है। तो खाने में तो बहुत मज़ा आने वाला ही है। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और ऊपर से थोड़ा सा pasta seasoning, हल्का हल्का स्प्रिंकल करना है क्योंकि अंदर भी डाला हुआ है, तो बस हल्का हल्का सा ऊपर स्प्रिंकल कीजिए। थोड़ा सा chilli flakes, इससे लुक बहुत अच्छा आने वाला है हमारे sandwich को। भी ये sandwich हमारा तैयार है सेकने के लिए। तो पैन पे वापस से थोड़ा सा ही बटर लगाएंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा बटर लगा लेंगे। तो कम बटर में तैयार होने वाला एक sandwich आपको सबको बहुत पसंद आने वाला है। बस एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे कवर करके सेकना है। बस इससे क्या होगा, जो हीट के वजह से चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और sandwich हमारा एकदम चीज़ जैसे तैयार हो जाएगा। तो ये सैंडविचेस हमारे तैयार है। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, चीज़ मेल्ट होने के बाद ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो इसे हमें कट करना है, तो जैसे पिज़्ज़ा के स्लाइसेस होते हैं उसी तरह से हम इसे कट कर लेंगे। आपको चाहिए तो चौकोर भी कट कर सकते हैं, तो दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो इसके लिए मैंने ये ऐसे ट्रायंगल शेप में कट किए हैं। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या घर में कोई पार्टी वगैरह है तो भी बना सकते हैं। सबको बहुत पसंद आने वाला है और खाने में तो एकदम लाजवाब है। आप बाहर से आप sandwich मंगाना भूल जाएंगे, इतना ये टेस्टी sandwich घर पे आप आसानी से बनके तैयार होता है बिना ओवन के। तवे पे कितना आसान है बनाना। तो ये हमारा sandwich हो गया है तैयार। तो देखते ही मुंह में पानी आ गया होगा। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी।